नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। मैं हूं विवेक मित्तल। इस समय अर्निंग का सीजन भी चल रहा है, कंपनीज के रिजल्ट्स आ रहे हैं, रिजल्ट्स काफ़ी कुछ अच्छे भी देखने के लिए मिले हैं, कुछ कंपनियों के उम्मीद से कम नतीजे देखने के लिए मिले हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट अब ये नहीं है कि नतीजे कैसे चल रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि आउटलुक क्या है अगले साल के लिए, यानी कि ये जो एफ वाई ट्वेंटी फाइव है इसके लिए क्या तैयारी होनी चाहिए, कहाँ पर आपको ग्रोथ मिलेगी और चार जून के बाद जब चुनाव के नतीजे आ जाएंगे तो कौन सी ऐसी कंपनीज होंगी जो आपको चुननी चाहिए, जिसमें हम आपकी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं on the basis of the fundamental research by various brokerage houses और उनके क्या टारगेट्स हैं, रिसर्च हाउसेज कंपनीज ने क्या कुछ आ, तेज ग्रोथ वाले शेयर्स चुने हैं, उन सभी पर विस्तार से चर्चा होगी। हमारे साथ टेक्निकल व्यू और डेटा पर व्यू देने के लिए शरद मिश्रा डॉट कॉम के प्रमोटर शरद मिश्रा जी जुड़ चुके हैं। Sharad sir, hi, good evening sir, thank you very much हमसे जुड़ने के लिए। एज ऑलवेज आपसे बात करके बहुत अच्छा लगता है sir.
Vivek ji, very good evening. In fact I reciprocate the feeling. आपसे बात करके बहुत अच्छा लगता है, आपसे इंटरेक्शन करना बहुत अच्छा लगता है। आपके दर्शकों के लिए जो आप जिस तरह का डेटा बनाते हैं, जिस तरह के एनालिसिस आप देते हैं Vivek ji, it is actually commendable. तो I must thank you for making me a part of this show.
Thank you sir, thank you. तो चलिए अब डेटाबेस की सर ने बात की है तो डेटा से ही शुरू कर लेते हैं। ये छह कंपनी जिन पर हम बात करने वाले हैं और इनकी एफ वाई ट्वेंटी फाइव यानी कि जो ये अब फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से शुरू हुआ है और इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक जो ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी प्रॉफिट में वो काफ़ी शानदार देखने के लिए मिल सकती है। ये वेरियस ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट है। पहले HAL Hindustan एरोनॉटिक्स, इसकी प्रॉफिट ग्रोथ तो बत्तीस परसेंट देखने के लिए मिलेगी। निर्मल बांग की रिपोर्ट कहती है चौवन सौ उनहत्तर रुपये के उन्होंने टारगेट्स भी दिए हैं। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पर हम विस्तार से बात करेंगे। JSW Steel, यहाँ पर छियासी परसेंट की ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। मोतीलाल की रिपोर्ट कहती है एफ वाई ट्वेंटी फाइव, ये जो आप एस्ट्रिक देख रहे हैं प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर और ईपीएस के ऊपर, इसके सबसे आप लास्ट में नीचे देखेंगे तो एस्ट्रिक लगा हुआ है एफ वाई ट्वेंटी फाइव एक्सपेक्टेड, यानी कि ये प्रॉफिट ग्रोथ भी एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए एक्सपेक्टेड है और अर्निंग पर शेयर भी एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए एक्सपेक्टेड है, यानी कि इस साल कितनी प्रॉफिट ग्रोथ होगी कंपनी में और क्या अर्निंग पर शेयर एक्सपेक्टेड है, कौन सा ब्रोकरेज हाउस है, क्या उन्होंने फंडामेंटली टारगेट दिए हैं। तो JSW Steel पर एक हज़ार सत्तर के टारगेट दिए हैं, Varroc Engineering पर सात सौ अड़तीस रुपए के टारगेट दिए हैं, निन्यानवे परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। और ये जो Medplus Health, यहाँ पर तो ग्रोथ की सेंचुरी लग सकती है, एक सौ ग्यारह परसेंट की प्रॉफिट में ग्रोथ। Piramal Pharma तो शायद जबरदस्त ग्रोथ देगा, आठ सौ उन्नीस परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की ये रिपोर्ट कहती है। और साथ ही Kalpataru Projects में भी सिक्सटी फाइव परसेंट की ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है।
अब मैं पहले शेयर पर आता हूं, HAL Hindustan aeronautics. Sir, ये शेयर शानदार प्रदर्शन करता जा रहा है। इस पर जो रिपोर्ट आई है उसमें जो बातें कही गई हैं वो ये हैं कि कंपनी ने कहा है कि हम अपनी कॉस्ट कटिंग पर, कॉस्ट कम करने पर ध्यान दे रहे हैं, मार्जिन्स बढ़ाने पर ध्यान दे रहे हैं। जो मैं इंपॉर्टेंट बात कर रहा था कि 32% ग्रोथ तो देखने के लिए मिलेगी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट तथ्य इस कंपनी का ये कि कंपनी के पास चौरानवे हजार करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक है। मतलब ये एक सोच के बाहर होता है। और एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी की आय तीस हजार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए थी, यानी कि कंपनी के पास जितनी कंपनी रेवेन्यू अर्न करती है उसका तीन गुना तो कंपनी के पास ऑर्डर्स पड़े हुए हैं। यानी कि अगले तीन साल तक तो कंपनी को कोई ज़रूरत ही नहीं है अगर नया ऑर्डर नहीं भी मिले। लेकिन ये लॉन्ग जेस्टेशन के ऑर्डर्स होते हैं और इसमें बहुत तरह की चीज़ें होती हैं जो कि जुड़ी हुई होती हैं। लेकिन अगर हम देखें तो एक रेवेन्यू विजिबिलिटी जरूर मिलती है और इसी विजिबिलिटी के जोर पर यह काउंटर लगातार चलता जा रहा है, रुक नहीं रहा। सर सर क्या लगता है कि जो ये निर्मल बांग की रिपोर्ट कहती है चौवन सौ उनहत्तर रुपए का टारगेट, अगर मैं चार्ट सेटअप के हिसाब से देखूं तो क्या लग रहा है?
विवेक जी बिल्कुल सही बात आपने बोली। HAL को आप देखिए 2018-19 से लेकर के 24% के एबिटा मार्जिन से लेकर के 30-31% के एबिटा मार्जिन हमको लास्ट फाइनेंशियल में देखने को मिले थे और किस तरह का ऑपरेशन परफॉर्मेंस हमें इस कंपनी से देखने को मिला। अगर आप चार्टिकली भी देखें तो बहुत अच्छा पॉइज्ड है। अब अभी भी आप देखें तो एक इसने एक जो पॉजिटिव रिग्रेशन चैनल इसका बना था करीब 836 रुपए के भाव से जुलाई 22 के बाद से उसका एक ब्रेकआउट दिया है वीकली चार्ट्स पर। और जैसा मैं देख पा रहा हूं मुझे लगता है थोड़ा सा मोमेंटम इंडिकेटर्स ओवरबॉट हैं, बट इवन then trend इसका मुझे लगता है कंटिन्यू करेगा। बेस इसका एक बना हुआ है करीब 4000 के आसपास, अभी सैंतालीस सौ का भाव है, सैंतालीस सौ अस्सी के आसपास का भाव है स्पॉट का। आ, मुझे लगता है कि थोड़ा कंसोलिडेशन के बाद ये दोबारा ऊपर की तरफ चलना शुरू करेगा। कहां तक जा सकता है आप देखें, ये जो ट्रेंड चल रहा है करीब इसको 6000 रुपए के भाव तक, अगर मुझे लगता है 3 से 4 क्वार्टर मतलब एक साल आप इसको आप और देंगे तो मुझे लगता है 6000 के भाव बिल्कुल आपको इसमें खुलते हुए दिखाई देंगे। मार्जिन एक्सपेंशन बिल्कुल आ, मुझे लगता है ईपीएस ग्रोथ में कन्वर्ट होता हुआ दिखेगा और मुझे लगता है कि 6000 के भाव विवेक जी बिल्कुल दिखेंगे। बेस कहाँ है? बेस 4000 रुपए के आसपास है। कोई भी डिप हो अगर आपके पास हो तो आप उसको 4000 के आसपास अपना स्टॉप लॉस रखें और अगर आपके पास नहीं है तो 4000 के आसपास इसको एक्युमुलेट करें, खरीदें। मुझे लगता है कि 3 से 4 क्वार्टर में 6000 रुपए के भाव खुलते हुए दिखाई देंगे।
बिल्कुल, तो टेक्निकली 6000 और फंडामेंटली जो टारगेट आ रहा है वो चौवन सौ की रेंज का टारगेट आ रहा है, चौवन सौ उनहत्तर रुपये का टारगेट निर्मल बांग की ये रिपोर्ट है और सर का टारगेट है छह हज़ार रुपये का, तो यहाँ से बाय कर कर चल सकते हैं। सर ये मैं बाय करना अगर शुरू करूं या हमारे दर्शक जो प्रोग्राम देख रहे हैं मैं उनके बिहाफ पर बोल रहा हूं, चार जून से पहले खरीदना चाहिए या चार जून के बाद?
जी देखिए, मैं बिल्कुल, क्योंकि स्टॉक चल गया है, अगर दो वीक में ही देखें तो करीब अड़तीस सौ रुपए के भाव से स्टॉक सैंतालीस सौ रुपए के भाव पर आकर खड़ा हो गया है। तो देखिए एक डिसेंट मूव ऑलरेडी स्टॉक के अंदर आया हुआ है। मुझे लगता है कि आ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसको कंसोलिडेशन होने देना चाहिए, क्योंकि वीकली चार्ट्स पर भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा ओवरबॉट है। और आपको बहुत देखिए निफ्टी जिस तरह से चल रहा है विवेक जी, लास्ट डिस्कशन भी मैंने आपसे किया था करीब बाईस हजार के आसपास कि देखिए बाईस हजार का सपोर्ट है, ऊपर की तरफ चलेगा। और देखिए अब कंस अब अगर आप देखें तो बाईस पांच सौ के पास सेटल हो गया है। कंसिस्टेंट जो मूविंग एवरेजेस हैं ten twenty exponential moving average, उसके ऊपर निफ्टी सस्टेन हो गया है। तो देखिए जो आप बोल रहे हैं चार जून, वो ऑलरेडी डिस्काउंट हो रहा है प्राइसेस के अंदर, हम ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहे हैं। बाईस नौ सौ चालीस का निफ्टी का लेवल है जो हम ऑल टाइम हाई देख देंगे, बहुत जल्दी हम ये इस हाई को देख, देखेंगे। तो इसमें HAL जरूर पार्टिसिपेट करेगा, लेकिन हैविंग सेड that जो है वो बना रहे, क्योंकि स्टॉप लॉसेस काफी डीप हैं। अगर आप देखें तो टेन वीक एक्सपोनेंशियल एवरेज करीब तिरालीस सौ तीस रुपए के आसपास, तिरालीस सौ रुपए के आसपास आता है, स्टॉप लॉस थोड़ा डीप हो जाता है। आपको ही थोड़ा एग्रेसिव हो तो जरूर खरीद करके छोड़ सकता है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से खरीद कर छोड़ सकता है, बट ये ध्यान रखे कि उसको अड़तीस सौ रुपए के स्टॉप लॉस के साथ चार हजार के आसपास एवरेज करने के लिए भी एक बार कहीं ना कहीं कैश बचाना पड़ेगा।
बिल्कुल, तो कैश बचाकर चलें, बाय ऑन डिक्लाइंस की रणनीति रखें। थोड़ा चला हुआ शेयर है, तिरालीस सौ की रेंज पर अगर आपको मिलता है तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। अड़तीस सौ के आसपास का एक स्टॉप लॉस रहेगा, तो अगर आप चाहें तो जैसे जैसे डिक्लाइन आएगा वैसे वैसे आप खरीद सकते हैं। लेकिन चार जून को कहानी कुछ और होगी, या तो आ, सारे शेयर चलने के लिए आपको पाँच साल की विजिबिलिटी मिल जाएगी या आपको कुछ समय तक गिरने की भी विजिबिलिटी मिल जाएगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। सर एक अगला काउंटर JSW Steel, ये इंटरेस्टिंग इसलिए हो गया था क्योंकि मैंने आपसे लास्ट कॉन्वर्सेशन किया था, इसमें JSW Steel पर हमारी ये बात हुई थी कि नतीजे खराब आएंगे, लेकिन आपने एक बड़ी अच्छी बात बताई थी कि नतीजे खराब आएंगे लेकिन ये काउंटर चलेगा सर, और वो बात पूरी हो गई है। मुझे याद है कि ये उस समय आठ सौ नब्बे पचानवे के आसपास चल रहा था शेयर, और आपने बताया था कि आठ सौ पैंसठ तक आ सकता है। बिल्कुल आठ सौ पैंसठ तक की रेंज पर पहुंचा ये काउंटर और वहां से शार्प पुल बैक और रिजल्ट खराब ही आए थे इनफैक्ट, लेकिन इस पर ब्रोकर्स के अपग्रेड्स आए हैं। मोतीलाल ओसवाल का कहना है कि इसमें छियासी परसेंट की ग्रोथ इस साल देखने के लिए मिलेगी कंपनी के प्रॉफिट में। उनहत्तर रुपए की ईपीएस कंपनी की आएगी, एक हजार सत्तर रुपए तक के उन्होंने टारगेट्स दिए हैं। सर आपको क्या लगते हैं चार्ट्स पर टारगेट?
बिल्कुल विवेक जी, आप सही कह रहे हैं। अगर आप कंपनी को देखें तो फाइनेंशियल ईयर 22 से लेकर के दो साल में करीब 26% के सीएजीआर से अगर आप देखें तो capacity expansion, highest ever EBITDA margin, second highest PAT. So company already देखिए स्टॉक प्राइसेस के अंदर चीजें कहीं ना कहीं दिख रही हैं। बिल्कुल अगर आप वीकली चार्ट्स पर देखें तो 10 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास स्टॉक सस्टेन हो गया है, ये एक अच्छी चीज है। और मुझे लगता है कि यही जो भाव है बिल्कुल यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। स्टॉप लॉस छोटा रखें सौ नब्बे रुपए का, जो पिछले वीक का लो है। और मुझे लगता है कि बिल्कुल, बिल्कुल बने रहना चाहिए। और ये पर्टिकुलर ट्रेंड जो खत्म होगा, जो ये जो ऊपर की तरफ लेकर के जाएगा, करीब करीब छह सौ अस्सी रुपए के भाव तक विवेक जी लेकर के जा सकता है। तो मुझे लगता है अस्सी रुपए का ऊपर की तरफ अपसाइड है, जो अगर मैं देखूं करीब तेरह चौदह परसेंट का अपसाइड है। तो एक छोटा स्टॉप लॉस रखे जो इस वीक का लो है पांच सौ नब्बे के आसपास, और छह सौ अस्सी के टारगेट के लिए बिल्कुल बने रहें। हो सकता है ये जो निफ्टी का ट्रेंड, जो इस वक्त जो निफ्टी का मूव आएगा, जो मैं मुझे लगता है शायद बाईस नौ सौ तीस तक चलेगा निफ्टी, अभी स्पॉट है बाईस पांच सौ तीस। हाउएवर कंसोलिडेशन या थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी रह सकती है, तो ध्यान रखें। मुझे लगता है इसी ट्रेंड में करीब करीब आपको JSW Steel में एक बड़ा मूव हो सकता है देखने को मिले, और छह सौ अस्सी तक के भाव शायद आपको देखने को जरूर मिले इसके अंदर।
सर 680 आप JSW Steel की ये 900 रुपये का शेयर चल रहा है सर।
हाँ जी जी सॉरी, मैंने जेएसडब्ल्यू एनर्जी विवेक जी,
एनर्जी पर बात आपने की है। जी सर बिल्कुल।
जी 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 सॉरी, वो चार्ट मैंने गलती से देख दिया। हाँ, सो अगर आप इसको देखेंगे, JSW Steel को देखेंगे तो नौ सौ तेईस रुपए का भाव चल रहा है विवेक जी।
जी
कंसोलिडेशन वही करिए, अच्छा आठ सौ पचास के आसपास है, अब ट्रेंड कंटिन्यूड है। आ, मुझे लगता है ब्रेकआउट आ गया है, नौ सौ रुपए के ऊपर का ब्रेकआउट आ गया है विवेक जी, और ये करीब हजार रुपए के भाव आपको खुलता हुआ दिखाई देगा अभी। आ, मेरे मुझे लगता है अभी जब निफ्टी आ, जो ये अप ट्रेंड में चल रहा है बाईस नौ सौ के आसपास, इसमें जेएसडब्ल्यू एनर्जी बिल्कुल आपको, JSW Steel बिल्कुल आपको हजार रुपए के भाव बिल्कुल चलता हुआ दिखाई देगा, और बिल्कुल इसके अंदर बने रहना चाहिए अगर कोई है। अगर कोई एंट्री भी करना चाहे, थोड़ा सा स्टॉप लॉस डीप है, आठ सौ नब्बे का स्टॉप लॉस है, एंट्री करें। मुझे लगता है हजार रुपए तक के भाव विवेक जी करीब एक क्वार्टर करीब देना चाहिए, एक हजार के भाव बिल्कुल इसमें देखने को मिलेंगे।
बिल्कुल, एफ एंड ओ का शेयर है और 890 के स्टॉप लॉसेस और 1000 के टारगेट सर भी दे रहे हैं। 1070 की तो रिपोर्ट भी है मोतीलाल ओसवाल की, जिन्होंने कि आज ही ये रिपोर्ट निकाली है और उसका इम्पैक्ट हमने शेयर पर भी देखा। इकतीस रुपये चला है ये आज शेयर, जबकि इसके जब रिजल्ट्स आए थे तो रिजल्ट्स के बाद एक थोड़ा सा मूवमेंट आया था दस एक रुपये की करेक्शन, लेकिन उसके बाद ये बहुत ज़्यादा गिरा नहीं। अगर हम देखें तो एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर इस कंपनी के साथ जो है वो ये जुड़ा हुआ है कि कंपनी कह रही है कि 2031 तक अपनी जो स्टील कैपेसिटी की क्षमता है, स्टील कैपेसिटी है, उसको 50 मिलियन टन तक ले जाएगी। अब इंटरेस्टिंग बात ये नहीं है कि कंपनी अपना क्षमता विस्तार कितना कर रही है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत की अभी की टोटल स्टील बनाने की कैपेसिटी 161 मिलियन टन है, यानी कि अगर 50 मिलियन टन <laughs> कंपनी बनाती है तो करीब करीब मौजूदा क्षमता पे भारत के करीब करीब ये अपना 25 से 30 परसेंट हिस्सा स्टील बनाने में रखेंगे। तो एक बड़ी कंपनी ऑलरेडी है, लेकिन अपने साइज को और बड़ा करने की विजिबिलिटी दे रही है मार्केट के लिए, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है बात। नेक्स्ट काउंटर की तरफ बढ़ते हैं, Varroc Engineering सर, आ, इस पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की एक रिपोर्ट है, आ, उनका मानना है नतीजों के बाद ये रिपोर्ट आई है, करीब प्रॉफिट डबल मतलब हो जाएंगे इस साल में। कंपनी का एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए जो उनकी प्रॉफिट ग्रोथ की एस्टिमेट्स हैं वो निन्यानवे परसेंट की ग्रोथ के एस्टिमेट हैं। उनके जो टारगेट्स हैं वो सात सौ अड़तीस रुपये के हैं, छब्बीस रुपये सत्तर पैसे की ईपीएस है कंपनी की जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस आ, साल के अंदर। कैसे देखना चाहिए सर इस काउंटर को?
जी देखिए, ऑपरेशनली बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है विवेक जी। मैं भी वही आपके साथ डिस्कस करते करते ही देख रहा था। आप देखिए रेवेन्यू ग्रोथ एक डिसेंट देखें, इंडिया बिजनेस ग्रोथ देखें चौदह परसेंट के आसपास। अगर आप नेट डेट टू इक्विटी देखें decent improvement, net debt to EBITDA देखें डिसेंट इंप्रूवमेंट, और सबसे बड़ा कैपेसिटी एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। अगर आप अगर आप Varroc Engineering के चार्ट्स को देखें विवेक जी, तो जो इसका प्रीवियस हाई था वो समवेयर अराउंड छह सौ तीस के आसपास था, तो उसको मुझे लगता है ये बिल्कुल तोड़ने की कोशिश करेगा। अभी भी काफी इसके अंदर, काफी इसके अंदर स्ट्रेंथ है। अगर आप मोमेंटम इंडिकेटर्स को देखें तो बहुत अच्छी स्ट्रेंथ इसके अंदर देखने को मिल रही है। बेस बना है, बेस कहाँ बना है? बेस करीब बना है पांच सौ पचास रुपए के आसपास, अब इसका पांच सौ अस्सी का भाव है। मुझे लगता है बिल्कुल साहब इसके अंदर बने रहना चाहिए। मुझे लगता है कि ये जो अब ये पर्टिकुलर ट्रेंड है करीब छह सौ साठ तक तो बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, आ, लेकिन ऊपर का भी आपको ट्रेंड देखने को मिलेगा। एक बड़ी रिकवरी इसके अंदर पेंडिंग है। आ, अगर आप इसके प्रीवियस हाइज देखें तो समवेयर अराउंड दिसंबर अठारह के हाइज करीब सात सौ साठ रुपए के आसपास आते हैं। मुझे लगता है पोजिशनली आप इसको तीन से चार क्वार्टर दें, सेवन सिक्सटी तक के भाव आपको सबसे पहले इसके अंदर बिल्कुल वहां तक तो बिल्कुल चार्ट बताते हैं जाने की ताकत रखता है। पांच सौ अस्सी रुपए का भाव है, सात सौ साठ के टारगेट के लिए बने रहे, करीब तीन से चार क्वार्टर बने रहे। स्टॉप लॉस देखिए आपको कहाँ रखना है, स्टॉप लॉस आपको रखना है करीब पांच सौ पचास रुपए के आसपास। तो बहुत छोटा स्टॉप लॉस है जो कि इसका ten week exponential moving average का सपोर्ट है और सात सौ साठ रुपए का टारगेट विवेक जी।
बिल्कुल, अगर हम इस कंपनी के फंडामेंटल ट्रिगर्स की बात करें जो हमने रिपोर्ट से देखे, कंपनी की ऑर्डर बुक करीब सतासी सौ करोड़ रुपए की है और इस साल में कंपनी ने जो रेवेन्यू दर्ज किया वो पिछहत्तर सौ बावन करोड़ रुपए के का था। तो करीब करीब रेवेन्यू विजिबिलिटी तो है कंपनी के पास, अच्छे खासे ऑर्डर बुक है हाथ में। अब इक्यासी परसेंट ऑर्डर, ये जो सत्तासी सौ करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक है इसमें टू व्हीलर और थ्री व्हीलर सेगमेंट से और उन्नीस परसेंट ऑर्डर जो पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट से हैं। तो कंपनी ऑटो एंसिलरी में एक अच्छा स्पेस रखती है और वहाँ पर कंपनी का अच्छा खासा एक मार्केट शेयर है, जिसकी वजह से कंपनी पर लगातार फंडामेंटल रिपोर्ट्स पॉजिटिव साइड पर आ रही हैं। नेक्स्ट काउंटर की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट काउंटर है सर मैट medplus health. यहाँ पर एच डी एफ सी सिक्योरिटीज़ की एक रिपोर्ट आई है जिसमें उनका मानना है कि 111 परसेंट की ग्रोथ इस कंपनी की प्रॉफिट में देखने के लिए मिल सकती है एफ आई ट्वेंटी फाइव में। ई पी एस करीब साढ़े नौ रुपये की वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं एफ आई ट्वेंटी फाइव में। हालांकि फंडामेंटली अगर वैल्यूएशन देखें तो थोड़ी हायर साइड है, लेकिन आ, उनके जो टारगेट्स हैं वो कोई छोटे नहीं हैं, साढ़े आठ सौ रुपये के टारगेट्स हैं। सर क्या करना चाहिए इस काउंटर पर?
देखिए विवेक जी, बिल्कुल चला हुआ काउंटर नहीं है। आप देखें तो काफी इसके अंदर वीकनेस रही है और क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस के नीचे ट्रेड कर रहा है। आप, आप जिस जिस तरह का ये चार्ट है, अगर आप देखें fifty week exponential moving average के नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर आप दिसंबर तेईस के बाद देखें तो इसने एक negative correct order moving average के का बेसिकली मूव देना शुरू किया, आठ सौ रुपए के नीचे चलना शुरू किया। तो आठ सौ रुपया बहुत बड़ा सप्लाई जोन होता है इसके लिए। अभी इसका भाव है सात सौ पांच। तो किसी भी तरह का पुल बैक आता है विवेक जी, तो सबसे पहले तो उसको फिफ्टी वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर सस्टेन होना होगा। वो बेसिकली साढ़े सात सौ रुपए के आसपास का भाव वहां पर रेजिस्टेंस बनता है। अगर उसको तोड़ता है तो आठ सौ रुपए तक जाता है। तो देखिए, एक थोड़ा सा एग्रेसिव बेट है इन्वेस्टर्स के लिए। अगर किसी तरह का प्राइस मूव आता है, जो पिछले वीक का हाई बनता है सात सौ तीस रुपए, उसके ऊपर चले तभी इसमें एंट्री करें, क्योंकि वही एक बड़ा इमीडिएट सप्लाई जोन बनता है। सात सौ तीस के ऊपर चले, सस्टेन करे तो बिल्कुल खरीदें। आपको पहला टारगेट ये आठ सौ रुपए तक बिल्कुल देकर की जाएगा, एक स्विंग ट्रेड इसके अंदर बनेगा। लेकिन फिर भी विवेक जी मैं कहना चाहूंगा कि देखिए बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जहां पर ऑलरेडी एक बुलिश मोमेंटम बना हुआ है, तो वहां पर ज्यादा ध्यान दें। स्टॉक पर मुझे लगता है सात सौ तीस जब तक नहीं तोड़े तब तक एक बुलिश मोमेंटम आने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है।
बिल्कुल, लेकिन 730 के ऊपर इसमें मोमेंटम बनेगा जो कि इसको 800 रुपये तक तो सर कह रहे हैं कि कम से कम ले ही जाएगा। तो 730 का लेवल टूटने दें, उसके बाद बाय करें। अभी केवल ग्यारह रुपये दूर रह गया, सात सौ अट्ठारह रुपये अस्सी पैसे की आज की क्लोजिंग है और एक केवल ग्यारह रुपये बीस पैसे अगर ये काउंटर चल जाएगा तो उसके बाद आप इसे अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ग्रोथ काफ़ी तेज़ रहेगी जब इसके क्वार्टरली नतीजे देखने के लिए मिलेंगे और जब पूरे साल के नतीजे आएंगे नेक्स्ट ईयर, तब तक ये हो सकता है कि अपनी प्रॉफिट ग्रोथ 111% की दिखा दे, ऐसा HDFC सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट कहती है। नेक्स्ट काउंटर है सर Piramal Pharma. फार्मा में ये दूसरा काउंटर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से, यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट कहती है 819% की प्रॉफिटेबिलिटी की ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। हालांकि वैल्यूएशन वाइज करीब एक रुपये सत्तर पैसे की ईपीएस इसकी इस साल में देखने के लिए मिलेगी। एक सौ नब्बे रुपये तक के टारगेट वो दे रहे हैं। सर इसके नतीजे Q4 के तो बहुत ही शानदार देखने के लिए मिले थे, साढ़े तीन सौ परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट में जंप था, लेकिन अब जो 819% का जंप पूरे साल के लिए, एक क्वार्टर अगर साढ़े तीन सौ परसेंट का प्रॉफिट जंप आ जाता है तो ही शेयर कम से कम 25-30% चल जाता है। और अगर पूरे साल में आपको ऐसी ग्रोथ पता हो कि 819% की ग्रोथ आने वाली है काउंटर पर, तो एक सौ नब्बे रुपये का टारगेट छोटा है या बड़ा है?
जी विवेक जी, आपने बिल्कुल सही कहा। मार्जिन्स देखिए, कहीं ना कहीं दिसंबर क्वार्टर में पांच परसेंट मार्जिन्स थे, मार्च क्वार्टर में, मार्च दिसंबर ट्वेंटी टू में आते आते मार्च में इक्कीस परसेंट के मार्जिन। बिल्कुल आप कह रहे हैं आप गजब का ऑपरेशनल परफॉर्मेंस। और मुझे लगता है विवेक जी बिल्कुल स्टॉक के अंदर बने रहना चाहिए, इसमें कहीं कोई दिक्कत मुझे नहीं लगती। तीन एक वीक से स्टॉक में कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन बना है ऊपर के जोन से, क्योंकि इसने जो ट्रेंड शुरू किया था एक सौ चौदह रुपए के आसपास विवेक जी, वो एक सौ पचहत्तर रुपए पर पूरा होता है और उसका क्रिटिकल रेजिस्ट क्रिटिकल सपोर्ट था एक सौ बावन जो टूट गया है पिछले दो वीक के अंदर। तो आ, लेकिन फिर भी अभी मुझे लगता है कि इसके अंदर स्ट्रेंथ बिल्कुल बनी रहेगी। क्या पर आप एंट्री करें, एक सौ सैंतालीस का भाव है, 145, 145 के आसपास कहीं भी आपको मिलो बिल्कुल एंट्री करें। 138, 138 का स्टॉप लॉस रखें सर, बने रहें। इसमें बड़ा मूव कब आएगा? जैसे एक सौ बावन के ऊपर चलेगा विवेक जी, 175 का टारगेट, 175 का टारगेट बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल है, कोई कहीं कोई स्लगिशनेस नहीं है, मोमेंटम इंडिकेटर स्ट्रांग है। 175 का टारगेट बिल्कुल अभी तक जितने भी स्टॉक्स हम लोग ने डिस्कस किए विवेक जी, सबसे स्ट्रॉन्ग चार्ट इसका ही मुझे दिखता है। तो 138 का स्टॉप लॉस रखें, 145 के पास कहीं भी खरीदें, एक सौ बावन के ऊपर चलना शुरू करेगा, 175 का टारगेट, 175 का टारगेट दो क्वार्टर दें, बिल्कुल आपको मिलेगा।
बिल्कुल, वैसे तो सर 145 के पास ही चल रहा है, एक तो आज की भी क्लोजिंग है, तो दो रुपये का ही अंतर रह गया।
जी विवेक जी, आप अभी भी खरीद सकते हैं। देखिए प्राइस जब आप चार्टिकली चीजों को देखते हैं तो कहीं ना कहीं प्राइस इंपॉर्टेंट होता है, बट इवन देन अगर आप इन्वेस्टर हैं, अगर आप ऊपर नीचे भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एक positive correct order of moving average weekly chart पे बना हुआ है एक सौ तीस रुपए के आसपास, करीब अप्रैल चौबीस के आसपास, मतलब पिछले डेढ़ एक महीने में। तो एक सौ अभी भी आप खरीद लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। एक सौ अड़तीस का स्टॉप लॉस रखें, बड़ा मोमेंटम एक सौ बावन के ऊपर ही बनेगा विवेक जी, क्योंकि एक सौ सैंतालीस का भाव है, एक सौ बावन के ऊपर सस्टेन करेगा, एक सौ पचहत्तर तक के भाव बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, तो 138 के स्टॉप लॉस और 145 से ये जो करंट मार्केट प्राइस है ये रेंज है बाय करने की। एक सौ बावन के ऊपर जाएगा तो ये काउंटर में एक अच्छा फ्रेश ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा, जिसके बाद ये काउंटर एक सौ पचहत्तर रुपये तक जा सकता है। और आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट कहती है कि एक सौ नब्बे रुपये तक जाएगा फंडामेंटली, तो आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ इस काउंटर पर पोजीशन बनाकर मिल सकती है। नेक्स्ट काउंटर है Kalpataru Projects. सर इस पर मोतीलाल ओसवाल की रिपोर्ट है जिसपे कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में जो प्रॉफिट ग्रोथ रहेगी वो 65 परसेंट की देखने के लिए मिलेगी। E P S F Y twenty five की वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं करीब चौवन रुपये और टारगेट्स दे रहे हैं तेरह सौ साठ रुपये के। आपको क्या लगता है सर, ये काउंटर चला तो है पिछले कुछ समय में, लेकिन अभी क्या क्षमता रखता है ये काउंटर चलने की?
विवेक जी देखिए का, काफी चला है, जितना मैं देख पा रहा हूँ अभी भाव है बारह सौ चालीस का Kalpataru Projects इंटरनेशनल। और इसने क्या किया है अगर आप देखें तो जो इसका एक पॉजिटिव रिग्रेशन चैनल करीब जुलाई बाईस के आसपास के बाद बना था तीन सौ पचास रुपए के भाव से, उसका इसने ब्रेकआउट दिया है पिछले पांच एक वीक में, इसने एक ब्रेकआउट दे करके उसको सस्टेन करने की कोशिश की है। मुझे लगता है बिल्कुल अगर कोई है तो बने रहना चाहिए, नहीं है तो खरीद लेना चाहिए। अगर आप खरीदते हैं तो कहाँ का स्टॉप लॉस रखें? स्टॉप लॉस रखें ग्यारह सौ पचास रुपए का। देखिए पहला टारगेट इसका चौदह सौ पचास तो बिल्कुल विवेक जी आता हुआ दिखाई दे रहा है जल्दी ही, मुझे लगता है एक क्वार्टर दीजिए, आपको पंद्रह सौ पचास तक के भाव इसके अंदर सबसे पहले दिखेंगे, तो वहां तक जरूर मैं टारगेट देना चाहूंगा। आगे का उसके बाद ही अनफोल्ड होगा। तो एक, एक स्टॉप लॉस रखें ग्यारह सौ पचास का, खरीदें इसको पंद्रह सौ पचास के भाव के लिए।
तो 1150 के स्टॉप लॉस के साथ 1550, तो आ, कोई अच्छा रिस्क रिवॉर्ड कहा जा सकता है टेक्निकली भी, क्योंकि आपको करीब करीब यहाँ से छियासी रुपये का स्टॉप लॉस है और करीब चौरासी रुपये का स्टॉप लॉस है और तीन सौ रुपये से ज़्यादा के ऊपर के टारगेट्स हैं। तो ये काउंटर चार्ट पर सर को अच्छा लग रहा है। दूसरा अगर फंडामेंटल रिपोर्ट के हिसाब से देखें तो तेरह सौ साठ रुपये का टारगेट आपको मोतीलाल ओसवाल की रिपोर्ट कहती है। सर अगर हम देखें तो आपने ये जो छः शेयर देखे हैं इनमें सबसे अच्छा आपको कौन सा लग रहा है, क्योंकि ग्रोथ तो इन सभी शेयर में ब्रोकरेज हाउसेज मान रहे हैं। दूसरा कि अगर चार जून से पहले किसी काउंटर को लेना हो वो कौन सा होना चाहिए, और चार जून के बाद ऐसा कौन सा काउंटर होना चाहिए कि आपके मन में है कि रिस्क है अभी, अगर कुछ भी होता है तो मैं रिजल्ट्स के बाद ही देखूंगा, चुनाव के रिजल्ट्स के बाद।
विवेक जी, Piramal Pharma का जो बेसिकली चार्ट है काफी इंटरेस्टिंग है, मुझे लगता है ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है, यहाँ पर जरूर ध्यान देना चाहिए।
ओके
सेकंड Kalpataru Projects में भी कहीं ना कहीं अगर सेकंड प्रेफरेंस देखें तो Kalpataru Projects का रहेगा। बाकी सारे स्टॉक्स में कहीं ना कहीं एक अच्छा मूव ऑलरेडी आ चुका है और रिलेटिवली देखिए मैं रिलेटिव स्टडी यहाँ पर दे रहा हूँ, तो मुझे लगता है Piramal Pharma मेरा प्रिफर्ड पिक इसके अंदर रहेगा, सेकंड Kalpataru Projects रहेगा।
ओके
और जहां तक रिजल्ट्स की बात रही, मुझे लगता है जी ऑलरेडी रिजल्ट डिस्काउंट हो गए हैं निफ्टी के अंदर, इंडेक्स के अंदर, और ये चलना शुरू हो गया है इंडेक्स देखिए अकॉर्डिंगली, और मुझे लगता है कि ये हम लोग ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहे हैं।
ओके
आज कहीं ना कहीं फिर निफ्टी की एक्सपायरी थी, तो उसके अगर उसके बावजूद भी देखें बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं स्लगिश रहा है। अड़तालीस एक सौ साठ के ऊपर मैं बैंक निफ्टी चाहता हूं चले, और लेकिन थोड़ा सा स्लगिश रहा है कहीं ना कहीं। देखिए आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस बैंक और एचडीएफसी बैंक में प्रॉफिट बुकिंग रही, लेकिन पीएसयू बैंक में एक अच्छी रैली रही है जिसको मैं पॉजिटिव मानता हूं। मुझे लगता है एक्सपायरी आने तक, निफ्टी के एक्सपायरी तक आपको एक डिसेंट मूव इसके अंदर देखने को मिलेगा।
जी
आ, मुझे लगता है कि सत्ताईस अट्ठाईस तारीख आते आते, तीस तारीख, तीस मई आते आते आपको ऑल टाइम हाई निफ्टी में दिख जाना चाहिए विवेक जी।
बिल्कुल, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बाइट सर ने दी है कि इसी एक्सपायरी में आपको ऑल टाइम हाई दिख जाएगा। हालांकि प्रधानमंत्री, गृह मंत्री सभी बोल चुके हैं कि नए हाई चार जून के लिए तैयार रहिए, लेकिन शरद सर ने पहले ही बता दिया कि चार जून छोड़िए, आप इसी एक्सपायरी में देख लेंगे। तो ये बड़ी अच्छी बात है। शरद सर बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और अपना प्रीशियस टाइम देने के लिए। तो ये सभी शेयर पर हमने बात की शरद सर से, जिसमें कि हाई ग्रोथ वाले शेयर जहां पर कि ये फाइनेंशियल ईयर सबसे स्ट्रांग देखने के लिए मिल सकता है। बहुत सारी ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स पर हमने चर्चा की, उन कंपनीज के फंडामेंटल ट्रिगर्स बताए और साथ ही चार्ट व्यू भी लिया। शरद सर बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you Vivek ji, thank you.
तो ये थे शरद सर जिन्होंने कि बताया कि अगर इन छह शेयरों में जहां पर कि जो बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स आई हैं, इनमें कौन से शेयर आपको चार जून से पहले लेने चाहिए और चार जून के बाद कौन से शेयर्स पर नज़र बनाकर रखनी चाहिए, वो आपकी लिस्ट में एटलीस्ट होना चाहिए, ताकि आप जब अपने ऐप पर ट्रैक कर रहे हो शेयर को तो आपको पता होना चाहिए कि ये इन शेयरों में बहुत अच्छी ग्रोथ आने वाली है in terms of profitability. Share की ग्रोथ कैसे होगी वो चार जून के बाद आप डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं। नमस्कार।